नमस्कार किसन भाईयों, जैसे कि आप सभी लोग जानते हैं, कुवोटा कमपनी काफी सारे ट्रेक्टर्स का निर्वान करती हैं, जिसमें मीनी ट्रेक्टर्स, 45 HP ट्रेक्टर और 55 HP ट्रेक्टर आते हैं, लेकिन आप सभी की बहुत समय से मांग आ रही थी कि कुवोटा कमपनी 55 HP और 45 HP के बीच का एक ट्रेक्टर का निर्वान करें याने कि 50 HP ट्रेक्टर को इंडिया में लाई तो आप सभी की मांग को पूरा करते हुए कुबोटा कमपनी ने अपने नए ब्रेंड न्यू ट्रेक्टर कुबोटा 552 जो की 50 HP श्रेणी के अंदर आने वाला है इसको लॉंच करने वाली है किसान भायो आज के वीडियो में आपको जो भी हमें जानकरी उपलद हो पाईए वो आपको बताने के कोशिश करूँगा और इसका पूरा वीडियो आपको जल्द ही मिलेगा हमारे चेनल पर तो चली शुरू करते हैं आज का वीडियो किसान भायो कुबोटा 552 के अंदर आपको 50 HP का 4 सिलेंडर 2434 CC का एंजिन मिलता है जिसके अंदर 2200 इंजिन रेटेर आर्पम मिल जाते हैं वही इसका एर फिल्टर ड्राइ टाइप और ड्योल एलिमेंट के साथ दिया हुआ है किसान भायो इसके अंदर भी वही कुबोटा का 4 वोल्व वाला EC-DIS इंजिन मिलता है जो की बैलेंसर शाफ्ट के साथ आता है यहाँ ट्रेक्टर की सबसे बड़ी खासियत इसकी SFC है यहने की Specific Fuel Conception जो की अपनी शेनी में सबसे कम है जो की 235 ग्राम किलोवोट पर आवार है जो की एक बहता ट्रेक्टर इसे बनाती है आज के जमाने का किसान भाईयो अगर बात किया इसके PTO पावर की तो लगबा 31.07 किलोवोट यहने की लगबा 43 HP की PTO पावर इसके अंदर मिल जाती है यह कि 540 अरफ्यम स्टेंडर PTO, Economy PTO और Reverse PTO के ओप्शन के साथ आने वाली है इसके अंदर आपको 2-wheel drive और 4-wheel drive दोनों ही option मिल जाते हैं जो की बहतर option है किसान भाईयो इसके अंदर जो front axle है 4-wheel drive का वो bubble pinion के साथ मिलता है जिसकी life काफी long रहने वाली है और काफी बहतर है इससे इसकी turning radius भी काफी कम होती है जिससे खेद में काम करते वक्त काफी मदद मिलेगी किसान भाईयो अगर बात करें इसके पिछले axle की तो इसके अंदर planet gear reduction वाला पिछला axle दिया गया है लेकिन सबसे खास बात इस ट्रेक्टर की इसका जो पिछला axle है वो adjustable type के दिया हुआ यनि कि आप पिछला axle भी adjust कर सकते हैं जो कि सबसे अलग बनाता है इस ट्रेक्टर को किसान भाईयो अगर बात की जाए इसके gearbox की तो high low medium पहली बार कुबोटा कमपनी लाने जा रही है अपने ट्रेक्टर में इंडिया के अंदर तो इसके अंदर high low medium वाला gearbox मिलता है जिसके अंदर 12 forward और 4 reverse गियर मिलते हैं इसका जो gearbox है वो है synchronous उसी के साथ इसके अंदर आपको PTO के लिए अलग से clutch lever देखने को मिल जाता है जिसे हम independent PTO clutch lever बोलते हैं यनि कि इसके अंदर दो clutch मिलते हैं किसान भाईयो इसकी lifting capacity इसकी price ये सारी जानकर या भी उपलब्द नहीं हो पाई है तो आप हमारे चैनल से जुड़े रहे हैं चैनल को subscribe कर ले क्योंकि जल्द ही आपको एक पूर्ण वीडियो इसका मिलने वाला है जिसके अंदर सारी जानकर ये आपको बताई जाईगी अगर बात करें इसके launching date की तो लगबग एक से तीन महीने के अंदर ये launch हो जाएगा इंडिया में और जल्दी किसान भाईयो के उपलब्द कराया जाएगा किसान भाईयो वीडियो पसंद आएगा तो like, share and subscribe करें चैनल को धन्यवाद